आज यानी कि 15 अगस्त को हम लोग स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं, लेकिन इसके मनाने के पीछे कहानी क्या है, इसका इतिहास क्या है, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। और जो अपना प्यारा भारत आप लोग देखते हैं ना, ये आप देखिए इतना आसानी से आज़ाद नहीं हो गया। आप देखेंगे इसमें हजारों, आप देखिए कि जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं उनकी जान गई, वो शहीद हुए, उन्हें तरह तरह की याचनाएँ झेलनी पड़ी। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु के बारे में आप लोग पढ़े होंगे। भगत सिंह, वल्लभ भाई पटेल, और चाहे आप लोग देख लीजिए भीमराव अंबेडकर साहब हों, पंडित जवाहरलाल नेहरू हों, इस तरह के तमाम आपके आपके आंदोलनकारी देखने को आपको मिलेंगे। और आप देखते हैं कि आज की राजनीति को अगर आप लोग अलग रख दें तो मुझे लगता है, और आप अगर आप लोगों ने इतिहास पढ़ा है तो आप सभी जानते हैं कि सबका योगदान है देश को आज़ाद कराने में। उनके रास्ते अलग-अलग हो सकते थे और रहे हैं, आप देखेंगे, लेकिन मकसद एक ही रहा है। चाहे आप लोग भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु का देखिए या फिर महात्मा गांधी का देखिए। लेकिन आजकल आप देख रहे हैं कि किसी को कम बता दिया जाता है, किसी को देश के बंटवारे के लिए जिम्मेदार ठहरा दिया जाता है, किसी के बारे में कह दिया जाता है कि इनका देश की आज़ादी में कोई योगदान नहीं है। तो मुझे लगता है ये बेमतलब की बातें हैं। अगर इतिहास आप लोग स्पेशल कोई बुक्स पढ़े हैं तो आप सभी जानते होंगे। और पहले आप सभी जानते हैं कि हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन रहा, उसके बाद हम जब आज़ाद हुए तो भारत के दो टुकड़े हो गए और भारत से अलग होकर आपने देखा है कि पाकिस्तान बना। और पाकिस्तान आप देखें कि, कि पाकिस्तान ए पाकिस्तान था और पाकिस्तान का हिस्सा बांग्लादेश जो वर्तमान में देखते हैं ना, ए भी था। और 14 अगस्त को आपको बता दूं कि पाकिस्तान स्वतंत्रता दिवस मनाता है, आज़ादी दिवस मनाता है, और हम लोग उस दिन को विभीषिका दिवस के रूप में मनाते हैं, विभाजन विभीषिका दिवस के रूप में। क्योंकि आप देखेंगे जब बंटवारा हो रहा था उस समय लाखों लोगों की जान गई। आप देखेंगे करोड़ों लोग विस्थापित हुए, बहुत सारे लोग पाकिस्तान गए, पाकिस्तान में रहने वाले बहुत से लोग भारत आए और अपनी ज़मीन छोड़कर दूसरी जगह जाना इतना आसान भी नहीं होता है। और आगे चल के 1971 में आप देखेंगे भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध होता है और बांग्लादेश आज़ाद हो जाता है। उस समय हमारे देश की प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी थी, ठीक है। और पाकिस्तान से लगी अगर हम लोग अपने राज्यों की सीमा की बात करें तो देखिए गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, पंजाब हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, लद्दाख हो गया। वहीं बांग्लादेश से देखें तो पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया और मिजोरम हो गया। आप सोचिए कि ये दोनों अगर हमारे हिस्सा होते तो हमें कितना फ़ायदा होता। अगर हमें इस तरफ आप देखिए कनेक्टिविटी रखनी होती तो हमें यहाँ अरब सागर होते हुए ईरान हो नहीं जाना पड़ता, हम लोग डायरेक्ट यहाँ से जा सकते थे। देखिए अफगानिस्तान हमारे पास कितने पास पड़ता है, लेकिन हमारा पाकिस्तान पड़ोसी किस तरह से है आप सभी जानते हैं इस बात को। तो वर्ष अठारह सत्रह सौ सत्तावन में भारत में ब्रिटिश शासन की शुरुआत हो जाती है और जिसके जिसके बाद प्लासी के युद्ध में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जीत होती है और दो देश पर उनका नियंत्रण प्राप्त हो जाता है। और ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में लगभग 100 वर्षों तक हुकूमत की और फिर ब्रिटिश ताज ने अठारह सौ सत्तावन से लेकर अठारह सौ सत्तावन अंठावन में इसे इंडियन म्यूटिनी के माध्यम से बदल दिया, यानी कि राज करने का तरीका वही रहा, बस नाम अलग दे दिया उन्होंने। और आप देखिए जो अंग्रेज आए हुए थे और भी जो कंपनियां आई हुई थी वो सभी आप देखते हैं कि हमारे देश में व्यापार करने के लिए आए थे और कहते हैं कि इन्हें यहाँ व्यापार कर कर कई गुना आप देखिए लाभ होता था और हम लोग सोने की चिड़िया कहलाते थे। अब आप देखिए प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत की गई और जिसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने किया। अठारह सौ सत्तावन में कुछ क्रांति भड़की, लेकिन आप देखिए वो सफल नहीं हो सकी पूरी तरह से। उस समय आप देखिए एकता नहीं थी, जागरूकता नहीं थी, पढ़े लिखे कम थे, समझ रहे हैं आप लोग। गांधी जी ने अहिंसा और असहयोग आंदोलन की पद्धति की वकालत की और जिसने बाद में सविनय अवज्ञा आंदोलन का रूप ले लिया। और द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रितानी हुकूमत को भारी मात्रा में वित्तीय नुकसान उठाना पड़ा और जिसके बाद 1946 में ब्रिटिश सरकार ने भारत पर अपना शासन समाप्त करने पर विचार किया और 1947 की शुरुआत में ब्रिटिश सरकार ने ऐलान किया कि वे जून 1948 तक सभी भारतीयों को सारी पावर हस्तांतरित यानी कि शक्तियां दे दी जाएंगी। और इनके पास कोई ऑप्शन भी नहीं था उस समय। आप देखिए इन्हें लगने लगा था कि जितने जल्दी भारत छोड़ दें उतना अच्छा है। जून उन्नीस सौ सैंतालीस में पंडित जवाहरलाल नेहरू, मोहम्मद अली जिन्ना और अबुल कलाम आजाद, बी आर अंबेडकर जैसे कई नेता भारत के विभाजन के लिए सहमत हुए और विभिन्न धार्मिक समूहों समूहों के लाखों लोगों ने निवास करने के लिए स्थान ढूंढना शुरू कर दिया। और विभाजन के दौरान आप देखेंगे दो ढाई लाख से लेकर पाँच लाख लोग मारे गए और कहते हैं कि करोड़ों लोग प्रभावित हुए। और भाषाई आधार पर आप देखते हैं कि पाकिस्तान का गठन हुआ किस पर? धार्मिक आधार पर, माफ करिए भाषाई नहीं, धार्मिक आधार पर। और आप देखेंगे कि बहुत सारे हिंदू अल्पसंख्यक भी पाकिस्तान गए हुए थे, लेकिन कहते हैं कि आगे या तो उन्हें मार दिया गया, उनका धर्म परिवर्तन करवा दिया गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आधी रात को भारत को स्वतंत्रता मिली और जवाहरलाल नेहरू के भाषण भाग्य के साथ प्रयास द्वारा संपन्न हुआ। पहले प्रधानमंत्री के रूप में पंडित जवाहरलाल नेहरू ही थे।
और भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस को अगर हम लोग देखें तो 20 फरवरी 1947 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने घोषणा की कि भारत में ब्रिटिश शासन 30 जून 1948 तक समाप्त हो जाएगा और जिसके बाद शक्तियों की को जिम्मेदार भारतीय हाथों में सौंप दिया जाएगा। और इस घोषणा के बाद मुस्लिम लीग द्वारा आंदोलन किया गया और देश के विभाजन की मांग की गई। 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार ने घोषणा की कि 1946 में गठित भारतीय संविधान सभा द्वारा बनाया गया और वे देश में उन हिस्सों पर लागू नहीं हो सकता है जो इसे स्वीकार करने को तैयार नहीं है। यानी कि जो आज़ाद होना चाहते हैं वो आज़ाद हो सकते हैं। लेकिन भारत के सामने एक और समस्या बनी हुई थी। आप देखेंगे कि पाँच सौ बासठ पैंसठ पैंसठ के करीब रियासतें थी और आप देखेंगे कि बहुत सारी तो आराम से मिल गई, लेकिन तीन जिनमें आप देखिए जम्मू कश्मीर अपने आज़ादी की बात करने लगा, जूनागढ़, हैदराबाद, ये आप देखिए आगे चलकर भारत का हिस्सा बनी। और कहते हैं कि इसमें सबसे बड़ा योगदान रहा है सरदार वल्लभ भाई पटेल का, हमारे पहले होम मिनिस्टर यानी कि गृह मंत्री का। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को लॉर्ड माउंटबेटन भारत की वायसराय ने विभाजन योजना को सामने रखा और जिसे माउंटबेटन योजना के नाम से जाना जाता है। कांग्रेस और मुस्लिम लीग ने योजना को स्वीकार कर लिया और भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस को लागू करने वाली योजना को तत्काल प्रभाव दिया। और आप देखिए कि मोहम्मद अली जिन्ना का अपनी महत्वाकांक्षा थी, राजनीतिक महत्वाकांक्षा थी, और कहते हैं कि उसी महत्वाकांक्षा के कारण भारत से पाकिस्तान अलग हुआ। चौदह पंद्रह अगस्त की उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्यरात्रि को ब्रिटिश शासन समाप्त हो जाता है और भारत और पाकिस्तान के दो नए स्वतंत्र डोमिनियन को सत्ता हस्तांतरित कर दी जाती है। लॉर्ड माउंटबेटन भारत के नए डोमिनियन के पहले गवर्नर जनरल बनते हैं और पंडित जवाहरलाल नेहरू स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री बनते हैं। 1946 में स्थापित संविधान सभा भारतीय प्रभुत्व की संसद बन गई। और अगर अभी आप देख रहे हैं कि आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, तो आज़ादी का अमृत महोत्सव भारत सरकार की एक अनोखी पहल है और इसकी शुरुआत स्वतंत्रता दिवस के ठीक 75 सप्ताह पहले 15 मार्च 2021 को की गई थी। और इस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साबरमती आश्रम से या आश्रम से निकली पदयात्रा को हरी झंडी दिखाकर आयोजन का आगाज किया था। और 15 अगस्त को आप देखते हैं कि प्रधानमंत्री साहब दिल्ली के लाल किले से आप देखते हैं कि अपना वक्तव्य देते हैं, स्पीच देते हैं, और आप सभी को सुनना भी चाहिए। Freedom struggle idea, result, action और अचीवमेंट की थीम के साथ शुरू किए गए इस प्रोग्राम का उद्देश्य नागरिकों में क्रांति वीरों के प्रति आदर और आपसी सद्भाव बढ़ाना है और इस उद्देश्य को जन जन तक पहुंचाने के लिए भारतीय नागरिक संस्कृति मंत्रालय की तरफ से हर घर तिरंगा कैंपेन की शुरुआत भी की गई। और प्रधानमंत्री ने मन की बात में के एक एपिसोड में खुद भी लोगों से घरों और सोशल मीडिया प्रोफाइल पर 2 अगस्त से 15 अगस्त तक तिरंगा झंडा लगाने का आग्रह किया था।
और आप देखेंगे ऐसा नहीं कि 15 अगस्त को भारत को ही आज़ादी मिली थी, कई और देश थे जिन्हें 15 अगस्त को आज़ाद हुए थे, उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। या कुछ और दो डेटें बची हुई हैं। एक तो आप देखते हैं कि 26 जनवरी, एक आप देखते हैं कि 26 नवंबर। तो याद रखिए 26 नवंबर को आप लोग संविधान दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम होगा कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ आपका संविधान लागू हो चुका था। 26 जनवरी को आप लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि 26 जनवरी 1950 को पूरी तरह से संविधान भी लागू हो चुका था और विभिन्न संस्थाओं का जन्म भी हो चुका था और आप देखें गणतंत्र के रूप में हम लोग स्थापित हो चुके थे। बहरीन को भी 15 अगस्त को ही स्वतंत्रता मिली है। भारत की तरह बहरीन भी ब्रिटेन की गुलामी की जंजीरों में कैद था और बाद में ब्रिटिश फौज ने 1960 के दशक में से बहरीन को छोड़ना शुरू कर दिया था। बहरीन और ब्रिटेन के बीच 1971 में ट्रीटी हुई, जिसके बाद बहरीन ब्रिटिश हुकूमत से आज़ाद हो गया। और जिस दिन दोनों देशों के बीच समझौता हुआ था उस दिन की तारीख 15 अगस्त ही थी, इसलिए 15 अगस्त 1971 को बहरीन की आज़ादी का दिन है। हालांकि बहरीन के शासक ईसा, ईसा बिन सलमान अल अलीफी ने 16 से दिसंबर को बहरीन की गद्दी हासिल की थी, इसलिए बहरीन अपना राष्ट्रीय अवकाश 16 दिसंबर को मनाता है। ठीक है, कांगो भी आज़ाद हुआ था 15 अगस्त को ही। अफ्रीकी देश का कांगो पर फ्रांस ने 1880 में कब्जा कर लिया था और कई साल गुलामी की जंजीरों में कैद कांगो ने 15 अगस्त 1960 को 60 को फ्रांस से आज़ादी ली थी और आज़ादी के बाद कांगो रिपब्लिक का ऑफ कांगो बन गया। ये देश 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है, आज़ादी दिवस मनाता है। फिर आप देखेंगे लिकटेस्टीन, ऑस्ट्रेलिया और स्विट्जरलैंड के बीच लिकटेस्टीन नामक एक देश बसा हुआ है जो 1866 से पहले तक जर्मनी के अधीन हुआ करता था। हालांकि 15 अगस्त 1866 को जर्मनी से आज़ाद हो गया था। बाद में आप देखेंगे अठारह सौ उन्नीस सौ चालीस से लिकटेस्टीन ने 15 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा की, आधिकारिक राष्ट्रीय छुट्टी का ऐलान भी किया था। दक्षिण कोरिया पंद्रह उन्नीस सौ पैंतालीस से पहले दक्षिण कोरिया पर जापान का अधिकार था, लेकिन संयुक्त राष्ट्र अमेरिका और सोवियत फोर्सेस ने दक्षिण कोरिया को जापानी की गुलामी के से आज़ाद कराया था और 15 अगस्त को दक्षिण कोरिया स्वतंत्र हुआ था। साउथ कोरिया के लोग अपने स्वतंत्रता दिवस को राष्ट्रीय अवकाश के तौर पर भी मनाते हैं। उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया की तरह उत्तर कोरिया भी आप देखें 15 अगस्त 1945 को ही आज़ाद हुआ था। ये देश भी जापान के अधीन था पहले और आज़ादी के बाद आप देखेंगे नॉर्थ कोरिया ने 15 अगस्त को नेशनल हॉलीडे के तौर पर मनाने की घोषणा की और इस दिन छुट्टी होने के कारण लोग शादी करते हैं और नॉर्थ कोरिया में 15 अगस्त को दिन छुट्टी और शादियों के दिन के तौर पर मनाने की परंपरा बन चुकी है। तो 15 अगस्त का इतिहास भी ये है और हमारा भी स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को ही हम लोग मनाते हैं। चलिए, तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए। मुझे लगता है कि इस तरह का कोई टॉपिक रहता है तो जानकारी होने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है।